अगर अपने गार्डन में आपको hibiscus लगाना है, अगर आपके पास नीचे जगह नहीं है, टेरेस पे लगाना चाहते हैं, गमले में लगाना चाहते हैं, तो उसके लिए POTTING MIX कैसा होना चाहिए जिससे हमें बहुत सारे फ्लावर्स डेली मिले, क्वालिटी फ्लावर की बहुत अच्छी हो, ब्लूमिंग हेविली हो और ब्लू जो फ्लावर्स की जो कलर है वो पॉप आउट होके खिले और हमारे गार्डन को ब्यूटीफुल बनाए। तो इसके लिए मैं अभी आपको रिपोर्टिंग का वीडियो शेयर करूंगी। ये मैंने रिसेंटली परचेज़ किया है, इसे रिपोर्ट करूंगी और आपके साथ POTTING MIX शेयर करूंगी। नमस्कार, मैं हूं रीना, स्वागत है अपने इस चैनल में जिसका नाम है GARDENING WITH REENA। चलिए स्टार्ट करते हैं POTTING MIX बनाने से। ये मेरा जो सॉइल है पॉट में रखा हुआ था, मैं इसी सॉइल को यूज़ कर लूँगी अभी। Garden soil fifty percent, vermi compost twenty, अगर लीफ मोल्ड कॉम्पोस्ट है तो ट्वेंटी परसेंट ले लीजिए, बहुत ही अच्छा होगा। साथ में मैं टेन परसेंट लूँगी कोकोपीट। कोकोपीट तभी यूज़ करना है जब आप मिट्टी के पॉट में लगा रहे हैं। अगर आप प्लास्टिक का पॉट लेते हैं या सीमेंट का पॉट लेते हैं तो उसमें कोकोपीट का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें और उसके जगह पे आप सैंड का इस्तेमाल करें। अगर आपका सॉइल क्ले है तो उसमें सैंड का दस परसेंट आप ज़रूर इस्तेमाल करें। ये घर का बना हुआ लीफ मोल्ड कॉम्पोस्ट है। जो भी पत्ते बाहर गिरे होते हैं तो मैं उसे जमा कर लेती हूँ। जमा करने के बाद आप उसे जब साल भर छोड़ देंगे, उसमें थोड़ा सा पानी स्प्रे करते रहेंगे तो वो पत्ते जो है वो धीरे धीरे खुद ही डिकम्पोज हो जाते हैं और डिकम्पोज होने के बाद वो ब्लैक गोल्ड बन जाता है, जो कि पौधों के लिए डायमंड गोल्ड से कम नहीं है। बहुत ही अच्छा ये रिज़ल्ट देता है, स्पेशली अगर आप गुलाब और gudhal hibiscus का प्लांट रिपोर्ट कर रहे हैं तो उसके लिए ये जो पत्ता के खाद है वो बहुत ही अच्छा है। मैं इसमें यूज़ मैं कर चुकी हूँ इसको, मैं लोटस में, लिली में और रोजेज़ में जब मैंने रिपोर्ट किया था तब मैंने सारे प्लांट्स को दिया था। hibiscus में अभी मैं देती हूँ इसे रिपोर्टिंग के टाइम भी और दो तीन महीने पे एक बार एक एक मुट्ठी करके अगर आप दे देंगे तो जो सॉइल की एसिडिटी है वो मेंटेन रहती है, जिससे प्लांट में फ्लावरिंग बहुत ही अच्छी होती है और हमेशा फ्लावरिंग होते रहते हैं। अगर ये पत्ता आपका पूरा नहीं गला है तो आप नीचे वाला चेक करेंगे तो नीचे का जो पत्ते हैं वो पहले गल जाते हैं, ऊपर के धीरे धीरे डिकम्पोज होते हैं। तो नीचे से आप निकाल लीजिए और उसको अच्छे से क्रश करके और अपने POTTING MIX में मिला लीजिए, अगर आपके पास अवेलेबल है तो। वैसे आजकल तो नियर बाई नर्सरी में भी ये सब मिलने लगा है। मैं कोकोपीट लूँगी साथ में, क्योंकि मैं मिट्टी के पॉट में लगा रही हूँ तो थोड़ा मॉइस्चर मेंटेन करने के लिए मैं कोकोपीट का भी इस्तेमाल करूँगी। तो ये दस परसेंट मैंने ले लिया। मेरा मिट्टी जो है वो थोड़ा सैंडी है, इसलिए मैंने सैंड इस्तेमाल नहीं किया है। नीम खली एक मुट्ठी या एक कप ले लीजिए, फंगिसाइड ले लीजिए एक चम्मच, जो भी फंगिसाइड अवेलेबल है, सिस्टमेटिक या कॉन्टैक्ट या सिस्टमेटिक कॉन्टैक्ट बोथ, आप उस फंगिसाइड को इस्तेमाल कर सकते हैं।
फंगिसाइड के बाद आपको लेना है इसके लिए bone meal, horn meal, S S P. पर बोन मील और एस एस पी की क्वांटिटी हमें बहुत कम रखनी है। बोन मील सिर्फ हाफ स्पून देंगे, एस एस पी भी सिर्फ हाफ स्पून देंगे और हॉर्न मील आप एक से डेढ़ चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी ऑप्शनल है अगर आपके पास अवेलेबल है तो, नहीं तो आप नॉर्मली जो मैंने फंगिसाइड, नीम खली ये सब मिलाया उसे तो ज़रूर मिलाए और मिक्स करके और अच्छा सा एक POTTING MIX बना ले। जो कॉम्पोस्ट होता है उसका जब इस्तेमाल करते हैं आप अच्छी क्वांटिटी में, तो अच्छा कॉम्पोस्ट अवेलेबल रहता है, तो उससे स्टार्टिंग में अगर आप मिक्स करेंगे POTTING MIX में तो उससे उसके जो रूट्स की ग्रोथ है वो बहुत अच्छी आती है। और ये जो प्लांट है ये थोड़ा सा उतना हेल्दी दिख नहीं रहा है, बट मेरे पास वाइट कलर नहीं था तो मैंने ये मल्टी पेटल, बहुत ही लाइट येलो कलर का मल्टी पेटल है, लगभग वाइट ही कह सकते हैं, बहुत लाइट कलर का है मल्टी पेटल hibiscus. तो सबसे पहले नीचे मैंने ड्रेनेज होल को कवर कर लिया, साथ में जो सूखे कुछ पत्ते थे उसे मैंने बेस पे थोड़ा सा रख दिया है। सूखे पत्ते कभी भी ना फेंके, हमेशा उसे आप अपने पास रखें, उसे सुखा के इस्तेमाल कर सकते हैं या तो POTTING MIX में भी मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैंने नीचे बेस में लगाया वैसे बेस में लगा के भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप POTTING MIX से उसे भर दीजिए और चेक कर लीजिए पहले कि ये जो मेरा प्लांट है वो उसमें आ रहा है या नहीं। अच्छे से एडजस्ट करके और प्लांट को लगा लेना है। तो मैंने ये ग्रो बैग कट कर लिया, ये लगभग चार इंची के ग्रो बैग में लगा हुआ है। प्लांट तो बड़ा है पर इसकी जो सॉइल है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। अगर मैं इसको हल्का सा सॉइल रिमूव नहीं करूँगी, इसके रूट्स को थोड़ा सा एक्सपोज करना पड़ेगा साइड से। fertilizer में जो खाना है जब वो उसे मिले तो वो उसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी हो और जो न्यू रूट्स, वाइट रूट्स जो फॉर्म होते हैं उसकी फॉर्मेशन भी अच्छी हो। तो थोड़ा मुझे रिमूव करना पड़ेगा। मिट्टी मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद आई। किसी किसी की मिट्टी बहुत अच्छी होती है बट इस प्लांट में जो मिट्टी इस्तेमाल किया गया है इसको मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद आया। ये सिर्फ क्ले सॉइल है और बहुत ही ख़राब क्वालिटी का क्ले सॉइल है। कोई बात नहीं, मैं इसे थोड़ा हटा दूँगी, उसके बाद इसे मैं अपने जो मेरा POTTING MIX है उसमें मैं लगा दूँगी। ये मैंने लगा दिया, POTTING MIX फिल कर दूँगी। अगर आप POTTING MIX सही बनाते हैं और अगर आप महीने में दो बार अच्छे से कॉम्पोस्टिंग करते हैं और fertilizer देते हैं अपने प्लांट्स को, तो आपका प्लांट कैसा भी हो वो बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करेगा, उसकी सॉइल एसिडिक बनी रहेगी। मैंने अपने बहुत सारे वीडियोस आपके साथ शेयर किया है चैनल पे, अब वो सब वीडियोस भी देखें कि कब कौन सा fertilizer देना चाहिए हमें अपने प्लांट्स की ग्रोथ के लिए, फ्लावरिंग के लिए, रिपोर्टिंग के बाद कब देना चाहिए। सारी डिटेल्स मेरे चैनल पे अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन पे सभी लिंक भी शेयर कर दूंगी आप लोगों को, जिससे इजीली आप चेक कर पाएंगे।
लास्ट में मैं इसमें पानी दूंगी। पानी देने के लिए मैं ह्यूमिक का इस्तेमाल करती हूँ। इसमें मैंने पानी में एक चम्मच ह्यूमिक का इस्तेमाल किया है। ह्यूमिक के साथ एप्सम सॉल्ट भी मैंने इस्तेमाल किया है, one gram one gram humic, one gram Epsom. और अगर आप फंगिसाइड का इस्तेमाल करते हैं तो साफ फंगिसाइड थोड़ा सा लेके इसमें मिक्स करके आप दे दें। ज़्यादा ना दें, ज़्यादा से ज़्यादा दो से ढाई सौ एम एल पानी दे दें, <clears throat> साथ में ढाई सौ एम एल प्लेन वाटर इसमें दे दें। मेरा मैंने अपने गार्डन में लगभग ट्वेंटी प्लस hibiscus के वैरायटीज़ लगा रखे हैं, जिसमें देसी भी है, पुणे, अमेरिकन, हाइब्रिड के बहुत सारे वैरायटीज़ लगे हुए हैं, मल्टी पेटल, सिंगल पेटल सभी मैंने लगा रखा है। और अगर आप मेरे वीडियो को फॉलो करते हैं, चैनल को फॉलो करते हैं, तो आपने देखा होगा मैंने hibiscus से जुड़े हुए बहुत सारे वीडियोस आपके साथ शेयर किया है। अगर मेरा ये चैनल आपको पसंद आया, मेरा कलेक्शन पसंद आया, तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को। नोटिफिक नोटिफिकेशन बेल भी हिट कर दे, जिससे अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care. और प्लीज़ कमेंट करें अगर कोई सुझाव आपको मुझे देना है तो। Bye bye and thank you for watching.